Welcome back to Tech Tonic with Munzir और आज के इस एपिसोड में बात करेंगे एक बहुत बड़ी ग्लोबल राइवलरी के बारे में, tech rivalry you can say. वो टेक राइवलरी है दो जाइंट्स के बीच, Elon Musk versus Mukesh Ambani. क्यों है ये फाइट, क्यों है ये बैटल, क्या चल रहा है? क्योंकि बहुत दिनों से आप भी देख रहे होंगे कि Elon Musk वर्सेस जियो या फिर Elon Musk versus Mukesh Ambani, क्या है सब कुछ, पूरी बात बताऊंगा क्योंकि इन सब चीज़ों का आपके ऊपर बहुत इंपैक्ट पड़ने वाला है, इंडिया के ऊपर बहुत इंपैक्ट पड़ने वाला है। एयरटेल जितना टेलीकॉम इंडस्ट्री है, जितनी टेक इंडस्ट्री है, सारा लैंडस्केप चेंज हो सकता है। और आपसे एक गुजारिश है कि ये पूरा पॉडकास्ट स्किप ना करें क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेशन छूट सकती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एलॉन मस्क के starlink के बारे में। तो एलॉन मस्क की एक कंपनी है starlink, जो दुनिया भर में सैटेलाइट के जरिए इंटरनेट प्रोवाइड करती है। अब जियो का एयर फाइबर है, जियो जियो का फाइबर ऑप्टिक से इंटरनेट देता है और रिसेंटली जियो ने एयर फाइबर भी लॉन्च किया है, यानी जहां पे कंपनी की फाइबर केबल नहीं जा पाई है वहां पर वो अपना एक डिवाइस लगाते हैं जियो एयर, उसके बाद आपको रिमोटली यानी वाईफाई के जरिए इंटरनेट मिलता है और उसके लिए कोई केबल लगाने की घर पे ज़रूरत नहीं पड़ती। At the same time Elon Musk का जो starlink है उसके लिए अभी आपको एक घर पे डिवाइस लगानी पड़ती है, छत पे डिवाइस लगानी पड़ती है, उसके बाद एक नीचे बॉक्स होता है, वहां से केबल आती है एंड then वो वाईफाई के जरिए आप कोई भी चीज़ कनेक्ट कर सकते हैं। केबल के जरिए भी उस बॉक्स से निकाल करके अपने कंप्यूटर या फिर कोई भी डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। अब दोनों में एक बेसिक डिफरेंस है। बेसिक डिफरेंस ये है कि जो एलॉन मस्क का starlink है वो पूरी तरीके से सैटेलाइट पे डिपेंडेंट होता है और एलॉन मस्क ने लगभग कई हजार सैटेलाइट्स भेज रखे हैं जो दुनिया भर में इंटरनेट प्रोवाइड करते हैं, including India. But the thing is कि इंडिया में चूंकि starlink की एंट्री 2021 से ही होने की कोशिश हो रही है, एलॉन मस्क कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया में अपना पेनिट्रेशन किया जाए और इंडिया में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड कराई जाए starlink के जरिए, बट अभी तक कोई उनको ब्रेक थ्रू नहीं मिला है। बात करते हैं कि starlink क्या है और जियो एयर फाइबर क्या है। starlink एलॉन मस्क की कंपनी है जिसके जरिए वो दुनिया भर में सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट प्रोवाइड कराते हैं। इंडिया में 2021 से आने की कोशिश कर रहे हैं, बट अभी उन्हें एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू मिल गया है क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने यह अप्रूव कर दिया है कि वो आकर के अपना बिजनेस कर सकते हैं। बट इसमें एक बहुत बड़ा पेंच है। थोड़ा सा और बता देता हूं starlink के बारे में, वो कैसे यूज किया जा सकता है क्योंकि दूसरे कंट्रीज में ऑलरेडी starlink चल रहे हैं। starlink internet आपको LEO satellite के जरिए मिलते हैं, जिन्हें लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट भी कहा जाता है। इंडिया में ऐसा कई बार देखा गया है कि आसमान के ऊपर बहुत सारे सैटेलाइट दिख जाते हैं, तो वो एलॉन मस्क के starlink satellite होते हैं, तो दुनिया भर में घूमते हैं, कई हजार सैटेलाइट्स उन्होंने भेज रखे हैं।
Jio air fiber के बारे में बात करते हैं। Jio Air Fiber जियो की ही एक सर्विस है। jio fiber तो आपको पता होगा, जो फाइबर ऑप्टिक्स के जरिए आपके घर पे इंटरनेट पहुंचाया जाता है। Jio Air Fiber वहां आता है जहां पर jio fiber काम नहीं कर पाता है, यानी रिमोट एरियाज में या फिर वैसी जगह पे जहां पर केबल ले जाना मुश्किल होता है। Jio Air Fiber में आपको केबल लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, एक डिवाइस कंपनी देती है जियो एयर नाम से। अब उसे आप घर पे लगाते हैं और सारे डिवाइसेस को वाईफाई के जरिए कनेक्ट कर सकते हैं। इवन दो आप केबल लगा करके भी दूसरे डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं, बट मेन थिंग ऐसा है कि उसे आपके घर पे लगाने के लिए कोई ज़रूरी नहीं कि आपके घर पे केबल पहुंचे, क्योंकि बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहां पे फाइबर ऑप्टिक्स पहुंच नहीं पाता है। वहीं पर आता है आपका starlink satellite. Starlink से होता क्या है कि किसी केबल की ज़रूरत नहीं है, किसी ऐसे डिवाइस की ज़रूरत नहीं है जो टावर के साथ कनेक्ट हो, एक सिर्फ ऐसे डिवाइस की ज़रूरत है जो सैटेलाइट से डायरेक्ट सिग्नल रिसीव कर सके और आपको इंटरनेट प्रोवाइड करा सके। अब बात कर लेते हैं कि ये जो लड़ाई है उसकी शुरुआत कहाँ से हुई। इंडिया में स्पेक्ट्रम ऑक्शन होता है, ये आपको पता होगा। इंडिया के सबसे बड़े प्लेयर हैं जियो और एयरटेल। अब जाहिर सी बात है कि मार्केट डिसरप्शन का सवाल है यहाँ पे। आपको अगर याद होगा कि जब जियो की एंट्री हुई थी इंडियन मार्केट में, इंडियन टेलीकॉम मार्केट में, बहुत सारे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्लेयर्स थे। For example BSNL, Vodafone, Idea, Telenor, MTS, Uninor, बहुत सारी कंपनियां थी, सारी ऑब्सोलीट हो गई। अब मार्केट में सिर्फ दो कंपनियां बची हैं, mostly Airtel and Jio. Voda Idea भी चल रहे हैं बट उनके यूजर बेस लगातार कम होते जाते हैं। सवाल उठता है यहाँ पे कि गवर्नमेंट ने अब ऐसा क्या कर दिया जिससे स्पेक्ट्रम ऑक्शन और एलोकेशन की बातें आ रही हैं। दरअसल ये सैटेलाइट की बात जहां होती है तो यहां या तो आप ऑक्शन कर सकते हैं या अलोकेशन कर सकते हैं, बट इस बार गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि इसका अलोकेशन होगा। अब अलोकेशन में फ़ायदा हो गया Elon Musk का, क्योंकि Elon Musk अलोकेशन के जरिए, मतलब वो उन्हें अप्रूवल दे दिया गया कि आप इंडिया में आकर के बिजनेस कर सकते हैं starlink का। इससे प्रॉब्लम हो गई जियो को। जियो ने रीच आउट किया, फिर जियो ने कहा कि ये तरीका ठीक नहीं है, ऑक्शन कराना चाहिए, क्योंकि अगर ऑक्शन नहीं होगा तो जो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं उन्हें नुकसान होगा, क्योंकि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इंटरनेट का वो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स का ही इंडिया में है। For example Jio and Airtel. पहले एयरटेल की लाइन कुछ और थी, बट एयरटेल ने लाइन चेंज कर दी। अब एयरटेल ने भी लाइन चेंज कर दी और एयरटेल का भी कहना यही है कि जो जियो कह रहा है, यानी जो Mukesh Ambani कह रहे हैं, वो सही है कि इसका ऑक्शन किया जाए ताकि हम बिड लगा करके जीत सकें और दूसरे प्लेयर जो ग्लोबल प्लेयर हैं उनके लिए ये इनडायरेक्ट बात है, मौका ना मिले और उन्हें मार्केट डिसरप्शन का मौका ना मिले। ये जो अंबानी और Elon Musk का क्लैश है वो इसी चीज़ को लेकर के है बेसिकली, क्योंकि जियो चाहता है या फिर दूसरे कंपनी फॉर एग्जांपल एयरटेल चाहती है कि जो स्पेक्ट्रम या फिर सैटेलाइट बेस्ड सर्विस है उसकी नीलामी की जाए, बाकायदा ऑक्शन किया जाए। तो जब ऑक्शन होगा तो बिडिंग होगी और बिडिंग में जो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं उनका फ़ायदा होगा। लेकिन चूंकि अलोकेशन हो रहा है तो इस वजह से एलॉन मस्क को फ़ायदा हो रहा है और वो एंट्री करने की तैयारी में है। इनफैक्ट एलॉन मस्क ने जो अभी Mukesh Ambani का चल रहा है कि जियो ऐसा कह रहा है कि ये जो प्रोसेस है ये सही नहीं है, इसे ऑक्शन करना चाहिए, तो एलॉन मस्क का इस पर एक रिएक्शन भी आया, बड़ा फनी है, थोड़ा जोकरी करते हुए उन्होंने कहा कि इस तरह की चीज़ें अच्छी नहीं लगती, मतलब एक फेयर प्ले ग्राउंड मिलना चाहिए। At the same time Jio का भी यही टेक है कि अगर ग्लोबल लीडर को एंट्री दे दी जाती है जिनके पास बहुत ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर है इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए, वो बात अलग है कि इंडिया में अवेलेबल नहीं है, बट सैटेलाइट बेस्ड सर्विस है तो उसके लिए इंडिया या फिर किसी कंट्री की ज़रूरत नहीं है, ऊपर आसमान में उड़ते रहते हैं सैटेलाइट। और इंडिया में they are very capable, India में starlink के इंटरनेट हाई स्पीड पे मिल सकते हैं। स्पीड की ही बात कर लेते हैं तो starlink आपको 20 एमबीपीएस से 250 एमबीपीएस की स्पीड ज़रूर दे सकता है। एक चीज़ ज़रूर है, ऐसा अगर आप सोच रहे होंगे कि एलॉन मस्क का starlink आकर के इन्हें रिप्लेस कर लेगा या फिर ऐसा मार्केट डिस्टर्ब कर जाएगा जिससे इनको बहुत बड़ा नुकसान होगा, ऐसी बात नहीं है। क्योंकि अगर आपको एक जी बी पी एस की स्पीड चाहिए या फिर सस्ता इंटरनेट चाहिए तो जाहिर सी बात है आप एग्जिस्टिंग प्लेयर्स के ही पास जाएंगे जिनका ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है। और अभी ये भी माना जा रहा है कि जो एलॉन मस्क का starlink है वो काफ़ी महंगा है, मतलब आप जियो या फिर दूसरे प्लान से कंपेयर करें तो वो काफ़ी महंगा है, तीन चार हज़ार रुपये से शुरू होता है। इंडिया में बहुत सारे प्लान दो तीन सौ रुपये शुरू होते हैं, उनका सौ डॉलर पचास dollar. But the thing is, जो इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि एलॉन मस्क की आदत है, एलॉन मस्क का वो वे ऑफ वर्किंग है, स्टाइल है उनका कि वो चाहते हैं तो बहुत सस्ते में भी चीज़ें प्रोवाइड करा देते हैं। फॉर एग्जांपल कहीं कहीं पे starlink के इंटरनेट सिर्फ और सिर्फ दस डॉलर में मिलते हैं, तो हो सकता है कि इंडिया में अगर उनका इंटरनेट आए तो इंडिया के टैरिफ सस्ते कर दें, तो इससे जाहिर सी बात है जियो को प्रॉब्लम होगी। और ये वही वाली प्रॉब्लम है जब जियो ने अपना इंडिया में लॉन्च किया था फ्री इंटरनेट और सस्ता calling, unlimited calling, data unlimited, बहुत सारी चीज़ें जब शुरू शुरू में उन्होंने उन्होंने अनाउंस किया था तो दूसरे प्लेयर्स बिल्कुल खौफ में आ गए थे और at the end of the day उनकी हालत ख़राब ही हो चुकी है। तो शायद जियो को भी ऐसा लग रहा होगा कि ऑलरेडी इन्होंने jio air fiber में काफ़ी इन्वेस्ट किया है, तो इस वजह से उन्हें लग रहा होगा कि उनका नुकसान होगा। तो अब आगे क्या हो सकता है और इससे आप पे क्या असर पड़ेगा अगर starlink इंडिया आता है तो फॉर एग्जांपल 50% से ज़्यादा पेनिट्रेशन भी नहीं इंडिया में इंटरनेट का, तो जो एल ई ओ सैटेलाइट होते हैं उनके ज़रिए इंडिया में इंटरनेट का बूम आ जाएगा। एक नेक्स्ट स्टेप शुरू होगा जहां पर अभी जितने सारी जॉब्स या फिर वेल्थ क्रिएशन होती हैं उससे ज़्यादा होने लगेगा, लोगों की डिपेंडेंसी बढ़ने लगेगी सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट पे, क्योंकि उसमें प्रॉब्लम भी बहुत कम होती है, डाउन टाइम भी बहुत कम होती है, क्योंकि हर दिन आप फेस करते होंगे कई बार कि आसपास का वायर कट हो गया है तो इंटरनेट नहीं है, या फिर दो तीन दिनों की या फिर एक घंटे की डाउन टाइम। बट starlink के साथ वो प्रॉब्लम होगी नहीं, क्योंकि उनके satellite already they are up and running, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यही जड़ है इस पूरे फसाद की, इस पूरे बैटल की, जो एग्जिस्टिंग प्लेयर्स हैं इंक्लूडिंग जियो, और मेन राइवल जियो को ही माना जा रहा है, क्योंकि जियो का एयर फाइबर अभी रोल आउट होना शुरू हो गया है। बट एयरटेल भी इसमें पीछे नहीं है, क्योंकि एयरटेल ने भी एक कंपनी के साथ पार्टनरशिप किया है जो वो सैटेलाइट बेस्ड इंटरनेट प्रोवाइड कराएंगे। बट फिर वही बात है कि उनको काफ़ी काम करना पड़ेगा, एलॉन मस्क का अपना है, तो इस वजह से भी एयरटेल भी ये चाहता है कि ये अलोकेशन ना हो बल्कि ऑक्शन के जरिए ये पूरी की पूरी बिडिंग पैटर्न हो, ताकि उन्हें फ़ायदा मिल सके और दूसरी कंपनी या फिर बाहर की कोई कंपनी आकर के मार्केट को डिस्टर्ब ना करे और लोगों को सस्ते इंटरनेट ना दे दे, क्योंकि इनका जो आ, फ़ायदा है वो जाहिर सी बात है नुकसान में बदल सकता है बहुत हद तक। अब इसमें गवर्नमेंट का क्या टेक है? जाहिर सी बात है जो सारी मैंने बातें करी, यानी ऑक्शन नहीं अलोकेशन होगा, तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जो मिनिस्टर हैं उन्होंने भी ये क्लियर कर दिया है कि इसके लिए ऑक्शन नहीं होगा, अलोकेशन होगा। सीधी सी बात है, अगर अलोकेशन होगा, काफ़ी लॉबिंग इनफैक्ट जियो और एयरटेल कर रहे हैं कि ऑक्शन ना हो, काफ़ी लॉबिंग जियो और एयरटेल कर रहे हैं कि अलोकेशन ना हो, ऑक्शन हो, बट ज्योतिरादित्य सिंधिया ने क्लियर कर दिया है कि ऑक्शन नहीं होगा, अलोकेशन होगा। अभी तक अभी तक ये रिपोर्ट्स हैं, आगे का पता नहीं, जब तक आप वीडियो देख रहे हैं हो सकता है कि, क्योंकि हर पल कुछ ना कुछ चीज़ें बदल रही हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें स्टेक पे हैं। अगर ऑक्शन हुआ तो समझ लो आपकी starlink का पत्ता साफ, क्योंकि ऑक्शन में starlink हिस्सा नहीं लेगी, क्योंकि starlink का इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने की वजह से वो उतना ज़्यादा बिट नहीं लेंगे। अगर ऑक्शन हुआ तो अलोकेशन होगा, जो हो रहा है अभी तक की जानकारी है, तो Starlink is coming to India. अब बात कर लेते हैं कि इससे आपका क्या फ़ायदा होगा। जाहिर सी बात है एक बहुत बड़ा प्लेयर इंडिया में एंटर करेगा starlink. Elon Musk का अभी कोई भी चीज़ इंडिया में नहीं है। फॉर एग्जाम्पल एक्स को छोड़ दें तो दूसरी चीज़ें, टेस्ला का इंतज़ार इंसान पाँच छः साल से कर रहा है। तो starlink अगर इंडिया आता है तो टैरिफ कंपटीशन और बढ़ेगा, क्योंकि मैंने शुरू में भी आपको बताया था कि Elon Musk ऐसे इंसान है जो टैरिफ कम भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल है, दस डॉलर में वो starlink का इंटरनेट देते हैं। अगर इंडिया में starlink का इंटरनेट हज़ार से पंद्रह सौ रुपये में अनलिमिटेड इंटरनेट मिलता है, वो भी सैटेलाइट बेस्ड, तो एयरटेल और जियो को मुश्किल होगी कंज्यूमर्स को एक्वायर करने में, इनका मार्केट शेयर भी डाइल्यूट हो सकता है। बट इससे फायदा होगा आपको, एक नॉर्मल यूजर्स को, क्योंकि उन्हें एक अच्छा और सस्ता इंटरनेट मिल पाएगा। इवन दो अभी प्राइसिंग को लेकर के हम बात नहीं करेंगे, क्योंकि प्राइसिंग बाद में ही क्लियर होगी जब उनकी एंट्री हो जाएगी। इससे देश पे फर्क क्या पड़ेगा? एक और टेक रेवोल्यूशन आ सकता है, because internet की पेनिट्रेशन इंडिया में अभी रिलेटिवली काफ़ी कम है, तो उससे और बढ़ जाएगी। स्टार्टअप्स काफ़ी आ सकते हैं, बहुत सारी और ऑर्गेनाइजेशन, कंपनियां, गेमिंग सेक्टर को बूम मिल सकता है, टेक सेक्टर को बूम मिल सकता है, बहुत सारे लैंडस्केप चेंज हो सकते हैं और बहुत कंपनियों को मुश्किल भी हो सकती है, बट एक आम यूज़र को फ़ायदा होगा इंटरनेट, starlink internet का। तो ये थी पूरी राइवलरी की कहानी, जो अभी मतलब ये जो खिचड़ी है वो पक रही है, अभी इसका रिजल्ट आना बाकी है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा, जो अब मस्क वर्सेस अंबानी या फिर Starlink versus Jio air fiber हो रहा है, तो उसका अभी रिजल्ट आना बाकी है। मुझे लगता है कुछ दिनों में कुछ नई ब्रेक थ्रू इसमें देखने को मिलेगी, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो चलिए दूसरे सेगमेंट मुंजिरोलॉजी की तरफ चलते हैं, जहां मैं हर वीक आपको एक टेक टिप बताता हूं। अगर आपके घर की इंटरनेट की स्पीड ठीक नहीं है तो उसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि आपका जो राउटर है उसकी कवरेज अच्छी नहीं है। कई बार होता है कि जिस रूम में राउटर होता है वहाँ पर इंटरनेट ठीक चलता है, थोड़ी दूर जाते हैं तो नेटवर्क स्ट्रेंथ होता है बट स्टिल आपको इंटरनेट स्लो मिलती है। उस, उसके लिए आपके पास एक ऑप्शन है कि आप राउटर को एक्सटेंड, उसका जो सिग्नल है, सिग्नल स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए एक्सटेंशन ले सकते हैं। वो छोटा सा होता है, काफ़ी हैंडी होता है, आप उसे किसी भी सॉकेट में लगा सकते हैं और उस जो मेन राउटर है आपका, मेन राउटर से उसे कनेक्ट कर सकते हैं। कनेक्ट करने के बाद बेसिकली जो सिग्नल है वो रिले हो जाती है, तो उस एरिया में कवरेज या फिर उस एरिया के आउटसाइड भी आपको अच्छी कवरेज मिलती है। ये काफ़ी सस्ता डिवाइस होता है, आप कहीं भी, भी ई कॉमर्स वेबसाइट या कहीं से किसी अच्छी कंपनी का ले सकते हैं। हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पाँच सौ ऐसे प्राइस होते हैं, तो ये ले करके आप इंटरनेट की कवरेज घर पे बढ़ा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। लेकिन जाने से पहले आप ज़रूर बताएं इस राइवलरी के बारे में कि आपको क्या लगता है, मतलब क्या आप चाहते हैं कि starlink इंडिया आए या चाहते हैं कि जो अभी चल रहा है वैसे ही चलता रहे। अगर आपके पास कोई फीडबैक है इस पॉडकास्ट से रिलेटेड, देन आप Aaj Tak Radio ट्विटर पे टैग कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल I am hacker है, वहाँ भी टैग कर सकते हैं। कुछ आपको जानना है, कुछ ऐसा लगता है कि इस टॉपिक पे पॉडकास्ट होना चाहिए, तो आप ज़रूर सजेस्ट कर सकते हैं, हम उसको करने की पूरी कोशिश करेंगे। शुक्रिया।